नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। हाजिर हुए DOPAHAR TAK की दो बड़ी खबरों को लेकर बात कर लेते हैं। पहली खबर की, जहां ग्वालियर में शनिचरा रोड पर शुक्रवार यानी आज सुबह बाइक सवार दो भाइयों को सामने से आए तेज रफ्तार ट्रक ने टक्कर मार दी। टक्कर लगते ही दोनों भाई सड़क पर जा गिरे, जिनमें से एक को ट्रक रौंदता हुआ निकल गया। हादसे में एक भाई की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दूसरा घायल है। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस व परिजन मौके पर पहुंच गए हैं। एक की मौत का पता चलते ही परिजनों ने हाईवे पर जाम लगा दिया। किसी तरह पुलिस ने जाम को खुलवाया है। पुलिस ने हादसे का कारण ट्रक को जब्त कर लिया है। चालक कूदकर फरार हो गया है। मृतक की चार दिन पहले ही एक गैस प्लांट में जॉब लगी थी, जिसको वह, जिससे वह बहुत खुश था। परिवार में भी खुशियां थी, लेकिन शुक्रवार को वह गम में बदल गई। शहर के पुरानी छावनी रायरू गांव निवासी 19 वर्षीय सोनू कुशवाहा और 21 वर्षीय पवन कुशवाहा दोनों सगे भाई थे। दोनों ही शनिचरा स्थित एक गैस गैस प्लांट में जॉब करते थे। पवन तो पहले से ही नौकरी कर रहा था, लेकिन सोनू की चार दिन पहले ही इस गैस प्लांट में नौकरी लगी थी, जिसको लेकर वह काफी खुश था। शुक्रवार सुबह साढ़े नौ बजे वह अपने घर से बाइक पर सवार होकर भाई के साथ जॉब पर जाने के लिए निकला था। तभी वह शनिचरा हाईवे पर पहुंचे कि सामने से तेज रफ्तार आ रहे ट्रक नंबर mp तीस शून्य सात दो शून्य के चालक ने लापरवाही के से चलाते हुए उनकी बाइक में टक्कर मार दी। टक्कर इतनी तेज थी कि सोनू व पवन हवा में उछले और सोनू सड़क पर आ गिरा। पवन किनारे पर गिरा, जबकि सोनू बीच सड़क पर गिरा था। ट्रक चालक सड़क पर पड़े सोनू को कुचलते हुए अपना वाहन भगा ले गया। हादसे का पता चलते ही आसपास से निकल रहे लोग मदद के लिए आए और पुलिस को सूचना दी। साथ ही ट्रक को घेर कर पकड़ लिया। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची। वहीं हादसे का पता चलते ही सोनू और पवन के परिजन व अन्य लोग भी मौके पर पहुंचे। जैसे ही सोनू की मौत का पता चला, वहां लोगों ने चक्का जाम लगा दिया। हाईवे पर जाम लगाने की सूचना मिलते ही पुलिस पहुंची और स्थिति को कंट्रोल में लिया। बात कर लेते हैं DOPAHAR TAK की दूसरी बड़ी खबर की, जहां Madhya Pradesh के खरगोन में एक बड़ा हादसा हो गया। दरअसल जिले के रोडिया के पास एक यात्री बस चलते चलते अचानक पुलिया से नीचे गिरी। बताया जा रहा है कि इस बस में करीब 25 यात्री सवार थे। इनमें से करीब आठ यात्रियों को चोटें आई हैं, जबकि बस का ड्राइवर गंभीर रूप से घायल हो गया है। गनीमत ये रही कि पुलिया की ऊंचाई ज्यादा नहीं थी, वरना बड़ा हादसा हो सकता था। वहीं इस बस की दुर्घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है।
बस के नदी में गिरते ही आसपास अफरा तफरी का माहौल निर्मित हो गया। वहीं इस बस हादसे की सूचना मिलते ही रोडिया पुलिस मौके पर पहुंची और ग्रामीणों की मदद से सभी यात्रियों का रेस्क्यू किया गया। वहीं इस एक्सीडेंट में घायल हुए यात्रियों को खरगोन जिला अस्पताल भेजा गया है। बताया जा रहा है कि यात्रियों से भरी ये बस खरगोन जिले से सनावद जा रही थी। उसी दौरान रोडिया के पास बने पुलिया पर संतुलन खोकर नीचे गिर गई। बस पुलिया से कैसे गिरी उसका कारण अभी पता नहीं चला है, लेकिन पुलिया की ऊंचाई अधिक होती तो बहुत ही बड़ा हादसा हो सकता था। वहीं दुर्घटना से पूर्व बस का लाइव वीडियो भी सामने आया है। बस के पीछे चल रही फोर व्हीलर में लगे कैमरे में यह दुर्घटना कैद हो गई है, जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। बहुत बहुत धन्यवाद।